सासिकाल जी, मैं कुलविंदर कौर, SS मिस्ट्रेस, गौर्मेंट गर्ल्ज सीनिस केंडरी स्कूल बुताड़ा विखे आज अपां अठमी जमात दे पार्थ नमबर दो गुदर्ती सहादन दे विच्चों टॉपिक है पुम्मे दी वर्तो इस दे वारे विचार करांगे के पार्थ विच्च पुम्मे दी वर्तो किस टंग नाळ किते जान्दी है असे जान्दी हैं के पार्थ दा कुल खेतरफल बती लाख 87,782 वर्ग किलो मेटर है इस पार्थ दे विच्च पुम्मे दी वर्तो अलग अलग टंगा नाल किते जान्दी है इस दे विच्च सब तो वर्त जिड़ा एरिया है वो है बिजाई हेट पुम्मे बिजाई हेट पुम्मे 46 परसेंट फिर है जंगला हेट पुम्मे 3 परसेंट गैर खेती पुम्मे 14 परसेंट चार गहां द्रकता हेट पुम्मे 4 परसेंट फिर खेती योग पर नतु विर्त पुम्मि इस दा 5 परसेंट पाग है ते खेती तो भीना चड़ी होई पुम्मे ये 8 परसेंट पाग है सो पहला सब तो विचार कर दियां बिजाई हेट पुमी पारत दे विच इस दा 46% एरिया हुदा है जिस दे विच असी वकवक परकारदिया फसला है जिडिया हो उगानिया ते इस दी उपजाओ शक्ती बहुत वदिया है ज्यादा तर पारत दे लोग इसे कल्टिवेटड एर या दे उते निर्बर कार देने दूजी है जंगला हेट पुमी पारत दे विच जंगला हेट पुमी ओंदी है लग पग 3% टोटल है बाई पॉइंट 2 प्रतिशत लेकिन टोटल होना चाहिदा है जंगली एरिया वो 33% दा रखबा है जेडा संगनी अबादी वाले देश वे चे हिस्सा बहुत कट है लगाता द्रक्त सी कट दे जा रहे हैं जेस कारण जंगला दिया जड़ी एरिया वो कटदा जा रहे है इसलिए वाद वाद सान्नों द्रक्त लगाने चाहिदे हान अग्गे है गैर खेती पुमी ए कुल खेतर फाल दा एस वेच चौदा प्रतिशत पाग ओनदा है एस हिसे दे वेच शेहर पेंड रेलवे लाइना दर्या नदिया चिला इनने एहे मली वाईया एवाडा इरिया ते बंजर पुमी दा हिस्सा भी एसे गैर खेती पुमी दे वेच ओनदा है अग्गे है चार गाहा अते दरक्ता हेट पुमी इस विच कुल पुमी दा चार प्रतीशत हिसा चार गाहा हेट होंता है जिस विच असी पचुवानू चरौन दे लेए लेके जानते हैं भारत विच होन पंजाब वर्गे राज वेचे हिसा भी होन कटदा जा रहे है पचुवानू चरौन दा नेक्स्ट है खेती योग परन्तु वे अर्थ पुमी ए पुमी ओ खेती योग है जिस विच खेती ता किती जा सक्दी है परन्तु कुझ कारण दे जिदना दे कारण दे खेती नहीं किती जान दी जी में काफी लम्मे समय ताके विच पानी खड़ा रन्दा है लूना दी काड़ पाई जन्दी है मिट्टी रोड जन्दी है तो लास्ट विच है खेती तो बीना चड़ी होई पुमी इस विच अठ प्रतिशत पाग इस विच ओन्दा है यह वो पुमी हों दिया वो खेती हों दिया जिस विच जिसनों आसी एक तो पांच साल दे ले खाली खड़ दिता जन्दा है ता जो इथे अपनी उपजाओ शक्ती दुबारा ग्रहन कर सके इसलिए खाली चाड़ दिन दिया एक तो पांच साल दे पांच साल बाद एक फसल लही जान्दी है यह ने वखवाख परकार दिया पुमी वर्तो पार्त दे वेच पार्त वेच रखवा बहुत कट पाया जान्दा परन्तु इसनों होरवदाया नहीं जा सकदा लेकिन इस दी अगर स्योग तरीके नार चंगे टंग तरीके ना वर्तो किती जावे ता अस्दी उपजाओ शक्ती नुँँ असी बरकरार रख सकदे हां ता नवाद